तो स्वागत है आपका Winners Academy prayagraj में। मैं Sameer Shukla आज अपने नए चैप्टर यानी नया जो पार्ट है वो Antonyms जो मैंने आपको कल पढ़ाया उसके जस्ट आगे का आज ये Part-2 है। आज भी मैं करीब 35 से 40 आपके सामने Antonyms लेके आया और I hope कि आपको कल का वो वी-, कल का वो वीडियो, कल का वो पार्ट समझ में आया होगा। और इसी तरह से आप थोड़ा सा बस मेहनत करें, पक्का है, श्योर है, 3 नंबर कहीं नहीं जाने वाला, ये मेरा आपसे वादा है। तो आप उस 3 नंबर के लिए खूब मेहनत करें क्योंकि 1 नंबर आपके फ्यूचर को बना सकता है और बिगाड़ सकता है। तो आप किसी भी तरह से कमी ना करें और इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, शेयर जरूर करना क्योंकि जिससे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको अभी तक ये चीज़ें नहीं पता चल पा रही हैं कि इनको कैसे यूज़ करना है, कैसे पढ़ना है, तो उनके लिए वो हेल्प होगी। तो शेयर ज़रूर करना, सब्सक्राइब करना। और आगे के हम लोग इस पार्ट को आगे बढ़ाते हैं, Antonyms Part-2 की बात करते हैं। सबसे पहला आज हम लोगों का जो है जिसका नाम है क्रिएशन। अब क्रिएशन के बारे में आपको पता है कि क्रिएशन एक कैसा वर्ड है। क्रिएशन मीन्स होता है निर्माण करना। जब बात क्रिएशन रचना या निर्माण की आती है तो डिस्ट्रक्शन यानी निर्माण न करना, यानी रचना न करना या अरचित या पूरी तरह से खराब। तो यहाँ पर इसका जो मतलब होता है वो होता है रचना, और इसका जो मतलब होता है अनसर्टेन यानी अनिश्चित होना। आपको पता ही है इसके बारे में कि अनिश्चित होता है। उसी तरह से कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस मीन्स क्या होता है वो आपको पता है कि कॉन्फिडेंस मतलब होता है विश्वास। तो जब कॉन्फिडेंस का मतलब होता है विश्वास तो डिफिडेंस का मतलब क्या होता है? अविश्वास की जब बात हम कर दे तो वो डिफिडेंस होता है, है ना। सिविलाइज्ड मीन्स क्या होता है? सभ्य होता है यानी सिविलाइज्ड पर्सनैलिटी। और वाइल्ड मीन्स क्या होता है? जंगली होता है या असभ्य होता है, जंगली होता है या असभ्य होता है। आपको कुछ ऐसे ही याद करना रहेगा जिससे ये आपको कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना करे और आपका पूरा काम भी हो जाए। तो कॉज मीन्स होता है कारण, कॉज मीन्स होता है कारण, और इसका जो उल्टा होता है वो होता है इफेक्ट। और इफेक्ट मीन्स क्या होता है? प्रभाव होना होता है, इफेक्ट बोलते हैं ना, प्रभाव। उसके बाद है सर्टेन। फिर वही बात आई कि, अ, जैसे सर्टेन क्या है, इसका मतलब होता है निश्चित, और अनसर्टेन का मतलब होता है आपको पता ही है अनिश्चित की बात जब हम करते हैं तो वहां पर ठीक है अनसर्टेन का यूज करते हैं। क्रेडिट, क्रेडिट मीन क्या होता है? पैसा ही होता है। कैश मतलब भी पैसा ही होता है, लेकिन दोनों में अंतर है कि क्रेडिट मीन्स होता है उधार, ठीक है, और कैश माने मतलब आपको पता ही है कि उसका जस्ट उल्टा यानी उधार का जस्ट उल्टा यहाँ पर है। कन्वर्ज का जो मतलब होता है वो कन्वर्ज के बारे में पता है कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु का मिलना या एक केंद्र अथवा बिंदु से मिलना, यानी किसी चीज का एक जगह पर जाकर मिल जाना ही कन्वर्ज कहलाता है। तो मैं यहाँ पर कह दूं, लिख दूं कि बिंदु से मिलना, बिंदु से मिलना क्या कहलाता है, कन्वर्ज। और डाइवर्ज क्या है, बिंदु से ना मिलने वाले जो जो चीज़ें होती है, लाइन हो चाहे रेखा हो, तो वो क्या होते हैं, बिंदु से ना मिलने वाली वो डाइवर्ज होते हैं। डोसाइल, डोसाइल का मतलब आपको पता ही है कि डोसाइल का मतलब होता है विनम्र, डोसाइल का मतलब होता है विनम्र। तो स्टबर्न का मतलब होता है जिद्दी, स्टबर्न का मतलब क्या होता है, जिद्दी होता है, स्टबर्न का मतलब जिद्दी होता है। डीप मीन्स होता है गहरा, ये आपको पता ही है, डीप मीन्स होता है गहरा। तो सोलो मीन्स क्या होता है, सेलो मीन्स क्या होता है, यानी ऊपर ऊपर उठा हुआ या गहरा के अलावा और जो शब्द इसमें आ सकते हैं वो आप इसमें रख सकते हैं। डिफिनिट का मतलब आपको पता ही है कि डिफिनिट का मतलब निश्चित और इनडिफिनिट का मतलब अनिश्चित। डेड का जो मतलब होता है मरा हुआ, अलाइव मीन्स होता है जिंदा। डल, डल मीन्स होता है बेवकूफ, यहाँ पर मैं लिख दूं कि डल मीन्स होता है बेवकूफ होता है, डल मीन्स होता है बेवकूफ। और इंटेलिजेंट मीन्स क्या होता है, समझदार, ठीक है। आगे है डिफेंस, डिफेंस का क्या मतलब होता है, रक्षा, जबकि ऑफेंस का मतलब होता है जुर्म। तो डिफेंस का मतलब होता है भैया रक्षा और ऑफेंस का मतलब होता है जुर्म। देखिए हो सकता है कि आपको ये चीज़ थोड़ा सा और लग रही हो कि अरे जैसे ऊपर का नीचे तो समझ में आता है, लेकिन ये डिफेंस का ऑफेंस कैसे होता है, तो ये सारी चीज़ें, यही तो एक यूनिक वर्ड है, यही सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें पढ़ना है, याद करना है और समझना है। अदरवाइज सब अगर इजी ही मिल जाएगा, सब अगर इजी ही हो जाएगा, तो फिर ये मान के चलिए कि वो याद करने में आपका मन भी नहीं लगेगा, क्योंकि आपको लगता है कि ये सारी चीज़ें ईजी हैं, लेकिन ऐसा है नहीं। अब देखिए कल का जो पार्ट था वो थोड़ा सा ईजी था, क्योंकि उसमें ऐसे वर्ड नहीं थे जो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करें। लेकिन आज का जो वर्ड है वो आप देख सकते हैं कि आज के जितने भी वर्ड हैं, चाहे वो कॉज हो, चाहे वो कन्वर्ज हो, चाहे वो डोसाइल हो, या चाहे डीप हो, या ये सारे वर्ड जो होते हैं ये बहुत थोड़ा सा अलग तरह के होते हैं। अलग तरह का मतलब क्या है कि ये उस तरह से नहीं है कि अबव का बिलो, अप का डाउन, वो आपके हैबिचुअल वर्ड हैं जिनको आप अच्छे से जानते हैं। डे का नाइट, नाइट का डे, ये आपके हैबिचुअल वर्ड है। लेकिन ये जो वर्ड है ये हैबिचुअल नहीं है, यही थोड़ा सा आपके सामने प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं और यही कारण होता है कि हम भूल जाते हैं और हमारा नंबर कट जाता है। तो आपको भूलना नहीं है, आपको समझना है, पढ़ना है, याद करना है, जिससे आपकी सारी चीजें क्लियर हो। अदरवाइज अगर आप भूल जाएंगे, आपको लगेगा ईजी आएगा, तो भैया Antonyms में कुछ भी दिया जा सकता है। हाँ ये बात है कि आपके बोर्ड, आपके जो पेपर है, आपका जो सिलेबस है उतने में ही दिया जाएगा, लेकिन अगर आपको लगता है इजी से इजी दिया जाएगा तो ये आपकी बहुत बड़ी भूल है और आपको ये भूल नहीं करने दूंगा मैं। आगे बढ़ते हैं, डोमेस्टिक। डोमेस्टिक मीन्स आपको पता है कि डोमेस्टिक मीन्स होता है घरेलू, डोमेस्टिक मीन्स होता है घरेलू। तो वाइल्ड मीन्स फिर वही बात आई, जंगली, है ना, जंगली होता है। डिफिसिट, अब डिफिसिट का जो मतलब होता है, देखिए मैंने कहा ना कि ये आज का थोड़ा सा बहुत अच्छा है, मजेदार है। तो डिफिसिट मीन्स होता है कमी या घाटा, तो सरप्लस मीन्स होता है कमी का ना होना या घाटा ना होना। तो यहाँ पर मैं बोल दूं कि लाभ, ठीक है। डिपॉजिट, डिपॉजिट मीन्स होता है पैसे जमा करना। तो पैसे जमा करना, स्पेशली बात हम लोग पैसे की करते हैं तभी डिपॉजिट का नाम आता है। और विड्रॉ मीन्स होता है निकालना, और क्या निकालना भैया, तो पैसे ही निकालने की बात हो रही है, कोई और चीज निकालने की बात नहीं हो रही। ड्वार्फ मीन्स क्या होता है, तो ड्वार्फ मीन्स आपको पता है कि ड्वार्फ मीन्स होता है बौना या छोटे कद का आदमी, बौना या छोटे कद का आदमी, ठीक है। और जाइंट मीन्स क्या होता है, लंबा चौड़ा एकदम राक्षस प्रवृत्ति का, तो जाइंट मीन्स राक्षस ही होता है, ठीक है। डिमांड, डिमांड मीन्स होता है मांग, ठीक है। और सप्लाई मीन्स होता है पूर्ति। तो मांग और पूर्ति क्या है, एक दूसरे के अपोजिट वर्ड है। डिफीट मीन्स होता है हराना और विक्ट्री मीन्स होता है विजय प्राप्त करना, विजय प्राप्त करना। तो इस तरह के वर्ड क्या है, थोड़ा सा आपको जरूर थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, लेकिन आपको परेशान नहीं होना। डिफिकल्ट मीन्स होता है कठिन, है ना, और इजी मतलब होता है आसान होता है। ये सारी चीजें आप कर सकते हैं। अब अगला वर्ड देखिए, जैसे डिसोलेट है। अब डिसोलेट के बारे में क्या है कि उजाड़ या सुनसान। डिसोलेट का मतलब होता है उजाड़ या सुनसान। अब यहां पर बात यह है कि इसका जो वर्ड होता है वो क्या है, तो इनहेबिटेड मीन्स होता है हरा भरा, यानी उजाड़ा, उजड़ा हुआ ना हो। अगला है डिस्ट्रेस का कंफर्ट। तो डिस्ट्रेस मीन्स आपको पता है कि कठिनाई या परेशानी होता है, तो मैं यहां पर लिख दूं परेशानी। और कंफर्ट मीन्स होता है आराम, आरामदायक बोलते ना, are you feeling comfortable here, यानी क्या तुम यहां पर आरामदायक, यानी क्या तुम यहां पर सहज महसूस कर रहे हो, आराम महसूस कर रहे हो, ठीक है। उसके बाद डिस्टेंट मीन्स होता है दूर और नियर का मतलब होता है पास। डायनामिक, डायनामिक क्या है, डायनामिक का बड़ा अच्छा मतलब होता है, डायनामिक का मतलब गतिशील और स्टैटिक। तो डायनामिक मीन्स होता है गतिशील और स्टैटिक मतलब होता है स्थिर, स्थिर, ठीक है। डिमिनिश, तो डिमिनिश का मतलब होता है कम करना, डिमिनिश मतलब होता है कम करना, तो इंक्रीज का मतलब होता है बढ़ना या बढ़ा देना। डेथ का मतलब होता है मृत्यु और लाइफ का मतलब होता है जीवन। अब आप समझ लीजिए इस तरह से कि ऐसे वर्ड जब भी आएंगे तो श्योर है कि वो आपको प्रॉब्लम जरूर क्रिएट करेंगे। क्यों क्रिएट करेंगे? क्योंकि ये वर्ड आसान नहीं है, इजी नहीं है। कारण क्या है कि आपको अभी तक आप हैबिचुअल किस चीज के हैं कि आ, जैसे आया नाइट आया तो उसका उल्टा डे होता है, है ना।
जस्ट उल्टा होता है, अपोजिट की बात करते हैं हम लोग। एबव का बिलो होता है, गुड का बैड होता है, ब्यूटीफुल का अगली होता है। वो आपके लिए हैबिचुअल वर्ड है, just because of you have already seen that particular word. आपने देखा है, सुना है, याद भी किया है, लेकिन ये शब्द जैसे डोसाइल है, कन्वर्ज है, डिमिनिश है, डिस्ट्रेस है, डिसोलेट है, इसमें आपको प्रॉब्लम होती, इसमें दिक्कत होगी, तो आपको वो दिक्कत फेस नहीं करनी है, आपके लिए वो कंडीशन ना रहे, इसलिए मैं आपको पढ़ा रहा हूँ और आप इसको पढ़ेंगे अच्छे से, ठीक है। आगे बढ़ते थोड़ा सा आगे देखते हैं कि इसके आगे क्या है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा ड्राई। ड्राई मीन्स क्या होता है? आपको पता है कि ड्राई मीन्स होता है सूखा, तो वेट मीन्स होता है गीला, जस्ट उसका उल्टा है ना। एक्सटीरियर, एक्सटीरियर मीन्स होता है भैया बाहरी, जैसे घर, घर का एक्सटीरियर और इंटीरियर दोनों बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो एक्सटीरियर मीन्स बाहरी और इंटीरियर मीन्स होता है अंदर का, ठीक है, आंतरिक या अंदर का। एग्जामिनर यानी ये जो एग्जामिनर है ये मेल के लिए होता है और एग्जामिनी जो है वो फीमेल के लिए होता है, ठीक है। इसको समझ लेना, इसकी हिंदी थोड़ा सा बता भी देना तुम लोग कमेंट करके मुझे, थोड़ा सा मैं थोड़ा हिंदी में मतलब अच्छा है लेकिन थोड़ा सा कमज़ोर है ना। एक्सपेडाइट, एक्सपेडाइट का मतलब होता है क्या और डिले का क्या मतलब होता है, तो इसके बारे में समझते हैं, ठीक है। एक्सपेडाइट मीन्स होता है किसी चीज़ को तुरंत इमिडिएटली भेजना, यानी शीघ्र, यहाँ पर लिख दूँ शीघ्र भेजना। तो डिले मीन्स होता है देर से भेजना, ठीक है, डिले मीन्स होता है देर से भेजना। Ebb, E double B, ebb means क्या होता है, तो एब मीन्स होता है उतार, ठीक है, अवनति या उतार, उतार मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ। और फ्लो मीन्स होता है चढ़ाव होता है या उन्नति। तो एब मीन्स होता है अवनति और फ्लो मीन्स होता है अवनति। इंजॉयमेंट, इंजॉयमेंट का, इंजॉयमेंट का मतलब होता है आनंद लेना। तो सफरिंग का क्या मतलब होता है वो भी आपको पता होगा। तो सफरिंग का मतलब होता है परेशान होना या किसी चीज़ से किसी आ, तो यहाँ मैं कह सकता हूँ कि कठिनाई का सामना करना, कठिनाई, ठीक है, कठिनाई का सामना करना। अर्ली मीन्स क्या होता है, जल्दी, और लेट मीन्स होता है देर होता है, ये आपको पता है। इकोनॉमिकल, इकोनॉमिकल मीन्स होता है मितव्ययी, यानी जो कम पैसे खर्च करता है। और एक्स्ट्रा वैगेंट का मतलब जो होता है वो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि एक्स्ट्रा वैगेंट का क्या मतलब होता है। इनकरेज का मतलब भी उसी तरह से है, आप इसका ज़रूर बताएंगे। ये दो मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आप इसका कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएंगे, नहीं तो फिर समझ लो ऑनलाइन पिटाई शुरू। अर्न मीन्स होता है कमाना, तो स्पेंड मीन्स होता है खर्च करना। एंट्रेंस मीन्स होता है प्रवेश करना, एंट्रेंस मीन्स होता है प्रवेश करना, तो एग्जिट मीन्स होता है बाहर निकलना, ठीक है। तो एंट्रेंस मीन्स क्या होता है, प्रवेश करना, और एग्जिट मीन्स होता है बाहर निकलना। फेलियर का पता ही है आपको, फेलियर मीन्स क्या होना, असफल होना, और सक्सेस मीन्स होता है सफल होना। अब आगे नंबर आता है यहाँ पर फ्रैंक का, कि फ्रैंक का क्या मतलब होता है। तो भाई फ्रैंक का क्या मतलब होता है जल्दी से बता दो, फिर फ्रैंक का क्या मतलब होता है, हम्म जल्दी से बता दो फ्रैंक का क्या मतलब होता है। तो फ्रैंक का मतलब होता है स्पष्ट, ठीक है, फ्रैंक का मतलब होता है स्पष्ट। यहाँ पे बेशरम भी कह सकते हैं, ठीक है, बोलते ना कि देखो बोलते ना फ्रैंकली बोलो, कोई दिक्कत नहीं, यानी खुलकर बोलो ऐसा, तो स्पष्ट यानी साफ साफ बोलो तो वो फ्रैंक होता है, ठीक है। रिजर्व मीन्स क्या होता है, आ, ये फ्रैंक जो है वो स्पष्ट है, और रिजर्व मीन्स क्या होता है कि किसी चीज को बचा कर रखना या स्पष्ट ना बोलना, अस्पष्ट मैं कह सकता हूँ यहाँ पर, तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है। अस्पष्ट यानी जो व्यक्ति स्पष्ट बात नहीं करता वो अस्पष्ट है। फ्रीडम मीन्स आपको पता है कि फ्रीडम मीन्स होता है स्वतंत्रता, फ्रीडम मीन्स होता है स्वतंत्रता। तो स्लेवरी मीन्स होता है गुलामी, स्लेवरी मीन्स क्या होता है गुलामी। फेम, फेम मीन्स होता है यश, तो डी फेम माने होता है अपयश, है ना। नेम और फेम बोलते ना कि मुझे यश और पैसे, नाम और नाम और ये सब कमाना, इज्जत, तो फिर वही फेम और D fame. Frown, frown frown means क्या होता है, तो फ्रॉन मीन्स होता है माने भौं चढ़ाना या गुस्सा करना। मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ गुस्सा करना, जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाए। तो स्माइल मीन्स होता है गुस्सा ना करना या आराम से रहना या भौं चढ़ाकर बात ना करना, ठीक है। यानी प्यार से मैं यहाँ पर लिख दूँ तो ज़्यादा अच्छा है कि प्यार से बात करना या प्यार से कुछ भी करना, ठीक है। फार मीन्स होता है दूर, तो नियर मीन्स होता है पास। फुल मीन्स होता है भरा हुआ, ठीक है, फुल मीन्स होता है भरा हुआ, तो एम्प्टी मीन्स होता है खाली। फायर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। फायर्स जो होता है इसका जो मतलब होता है वो होता है भयंकर। फायर्स मीन्स क्या होता है भयंकर। और जेंटल मीन्स होता है सज्जन या सज्जन या नॉर्मल शब्द में लिखे दे रहा हूं, यानी नॉर्मल यानी साधारण। फाइन मीन्स क्या होता है, फाइन और कोर्स, ये भी बहुत बहुत दोनों बहुत अच्छे वर्ड हैं, अक्सर पूछा जाता है। तो फाइन, फाइन मीन्स होता है अच्छा, फाइन मीन्स होता है अच्छा, जबकि कोर्स मतलब होता है बुरा होता है, ठीक है। फ्लेक्सिबल मीन्स होता है लचीलापन, रिजिड मीन्स होता है लचीलापन यानी जो लचकदार ना हो, ठीक है। तो फ्लेक्सिबल मीन्स होता है लचकदार, फ्लेक्सिबल मीन्स होता है लचकदार, यानी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए सबके अंदर, है ना। तो इस तरह से, तो ये जो है रिजिड मीन्स होता है, वैसे तो होता है उबड़ खाबड़, ठीक है। यहाँ पर लचकदार फ्लेक्सिबल का जो उल्टा है वो रिजिड है, यानी जो लचकदार ना हो। तो इसका वर्ड आप हिंदी आप निकाल लेंगे तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। इसकी हिंदी थोड़ा सा देख लेना, यानी इसके तो वैसे रिजिड का मतलब होता है उबड़ खाबड़, ठीक है। अगला है फर्म, फर्म मीन्स होता है दृढ़, फर्म मीन्स होता है दृढ़ होता है, फर्म, फर्म मीन्स होता है दृढ़। तो इनफर्म मीन्स क्या होता है, सुदृढ़, यहाँ पर ये कह सकता है, या जो कंफर्म ना हो, ये फर्म से रिलेटेड यानी कंफर्म, कंफर्म वाली शब्द की बात है, ठीक है, ये कंफर्म वाले शब्द की बात होती है, ठीक है भैया, तभी ये फर्म और कंफर्म और इनफर्म ये सारे वर्ड बनते हैं। फ्रेंडली, फ्रेंडली मीन्स क्या होता है दोस्ताना, फ्रेंडली मीन्स क्या होता है दोस्ताना या दोस्त से, ठीक है, या होस्टाइल मीन्स क्या होता है, यहाँ पर मैं ये कह सकता हूँ कि जैसे फ्रेंडली मीन्स दोस्ताना, तो होस्टाइल मीन्स यहाँ पर एक तरह से मैं दुश्मनी तो नहीं लिखना चाह रहा हूँ लेकिन लिख दिया हूँ। तो फ्रेंडली मीन्स होता है दोस्ताना, जबकि होस्टाइल मीन्स होता है दुश्मनी या दोस्ताना व्यवहार ना करने वाला, यानी किसी के साथ बड़ी बदतमीजी से पेश आना ही क्या है, हॉस्टाइल होता है, ठीक है। तो ये सब वर्ड है ऐसे हैं जो आपको समझना है, याद रखना है, जिससे दिक्कत आपको ना हो, अदरवाइज दिक्कत होगी, ये बात मान के चले तो आपको दिक्कत ना हो, ये मेरी पूरी इच्छा है। और आप इसको पूरा याद करें। जो इसकी हिंदी मैंने दो तीन छोड़ी है, ये होस्टाइल की भी हिंदी आप लिख लेंगे या बताएंगे कमेंट करके, ठीक है। और उसके अलावा जिस चीज़ की हिंदी, वैसे तो मैंने ये दो आपके लिए छोड़ा ही, इकोनॉमिकल और इनकरेज और डिस्करेज वाला, और एक हॉस्टाइल यानी फ्रेंडली का हॉस्टाइल होता है, तो हॉस्टाइल की एग्जैक्ट हिंदी क्या होती है, ये सारी चीज़ें आपको करनी है, समझनी है, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम होगी और आपको मैं प्रॉब्लम नहीं होने दूंगा। चलिए फिर ठीक है, आज के लिए इतना ही, बाकी अपने नेक्स्ट पार्ट के साथ अगले दिन, ठीक है। चलिए thank you.